दोस्तों, आज आईपीएल का दो सबसे बड़ा मुकाबला खेला गया। एक ओर जहां चेन्नई और मुंबई की टीमें आमने सामने थे, तो दूसरी तरफ बैंगलोर और दिल्ली की टीम के बीच प्लेऑफ में पहुंचने का जंग चल रहा था। हालांकि इस जंग में दिल्ली के लड़ाकों ने बाजी मार ली, जबकि कोहली की सेना को निराशा हाथ लगी। हालांकि इस मुकाबले में एक समय आरसीबी भी बाजी मारती हुई दिखाई दे रही थी, लेकिन एक गलती और मैच बैंगलोर के हाथ से निकल गया। जी हाँ दोस्तों, इस बड़े मुकाबले की शुरुआत बैंगलोर के टॉस जीतने के साथ हुई। आरसीबी ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, क्योंकि उनके मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज पूरी तरह से फ्लॉप हो रहे थे, इसलिए बैंगलोर की टीम ने पहले बल्लेबाजी करके स्कोर बोर्ड पर रंग टांगना बेहतर समझा। हालांकि उनका ये फैसला गलत साबित हो गया, क्योंकि बल्लेबाजों ने आज कमाल की बल्लेबाजी करी, लेकिन गेंदबाजों ने धोखा दे दिया। जी हां, टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए बैंगलोर की टीम ने 20 ओवर में 181 रन स्कोर बोर्ड पर लगा दिए थे। बैंगलोर को कोहली और डुप्लेसी ने धमाकेदार शुरुआत दिलाई थी, जब पहले विकेट के लिए 82 रन जोड़ चुके थे। हालांकि इस शानदार शुरुआत को आरसीबी के मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज अच्छे से फिनिश नहीं कर पाए, जिसकी वजह से एक समय 200 के पार जाती दिख रही बैंगलोर 181 रनों पर रुक गई। दोस्तों, आरसीबी के लिए कोहली ने 55 रन बनाए, तो महिपाल लोमरोर ने ताबड़तोड़ 29 गेंदों में 54 रन कूटे, लेकिन दिनेश कार्तिक ने 9 गेंद खेलकर सिर्फ 11 रन बनाए। यही वजह थी कि अंतिम के ओवरों में बैंगलोर की टीम बड़ा फायर नहीं कर पाई, यहीं पर उसे काफी नुकसान हुआ। वहीं दोस्तों, 182 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरे दिल्ली के दोनों ओपनर बल्लेबाज डेविड वार्नर और फिलिप सॉल्ट ने आज दिल्ली को धमाकेदार शुरुआत दिलाई। दोस्तों, आज दिल्ली के ये दोनों ओपनर अलग ही माइंड सेट लेकर आए थे। पिछले मैचों में धीमा शुरुआत करने वाले दिल्ली की टीम के ओपनर बल्लेबाज आज पहले ही गेंद से ताबड़तोड़ शॉट खेलना शुरू कर दिया। पारी का पहला ओवर लेकर आए मोहम्मद सिराज की पहली गेंद पर डेविड वार्नर ने चौका जड़ दिया, तो वहीं तीसरी गेंद पर भी चौका जड़कर पहले ओवर में 10 रन ठोक डाले और फिर यहां से दोनों रुके ही नहीं। बैंगलोर का जो भी गेंदबाज आता उनकी जमकर धुलाई होती। देखते ही देखते 5 ओवर में ही दोनों बल्लेबाजों ने 12 की तूफानी औसत से 60 रन जड़कर दिल्ली को इस सीजन का सबसे बेहतर शुरुआत दिलाई। हालांकि छठवें ओवर में जोश हैजलवुड ने डेविड वार्नर को डुप्लेसी के हाथों कैच करवाकर इस खतरनाक साझेदारी को तोड़ा और आरसीबी को बड़ी सफलता दिलाई। दोस्तों, इस विकेट के बावजूद पावर प्ले दिल्ली के नाम रहा, क्योंकि वार्नर के बाद बल्लेबाजी करने आए मिचेल मार्श ने भी आज आक्रामक रुख अपनाया और आते ही अटैक करके हैजलवुड के ओवर में ही एक छक्का और एक चौका जड़कर पावर प्ले में 70 रन बनाकर आरसीबी को बैकफुट पर ढकेल दिया। दोस्तों, पावर प्ले के बाद भी दिल्ली के बल्लेबाजों का तूफान जारी था। कप्तान डुप्लेसी ने दिल्ली के बल्लेबाजों को रोकने के लिए स्पिन गेंदबाजों को लेकर आए, लेकिन उन्हें इसका फायदा नहीं हो पाया, क्योंकि फिलिप सॉल्ट और मिचेल मार्श आज किसी भी गेंदबाज को बख्शने मूड में नहीं थे। दोस्तों, अभी सिर्फ 9 ओवर ही हुए थे और दिल्ली की टीम का स्कोर 100 के पार पहुंच गया था। इससे आप समझ सकते हैं आज दिल्ली के बल्लेबाज कितना विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे। दोस्तों, इस दौरान फिलिप सॉल्ट ने बेहतरीन पारी खेलते हुए सिर्फ 28 गेंदों में ही 50 रन ठोकर आरसीबी के खेमे में खलबली मचा दी। हालांकि हर्षल पटेल ने दूसरे छोर पर 11वें ओवर में मिचेल मार्श को कैच आउट करवाने में कामयाब हो गए और बेंगलुरु की इस मुकाबले में वापसी कराने की कोशिश की। दोस्तों, मार्श ने 17 गेंदों में 26 रन बनाए और जाने से पहले फिलिप सॉल्ट के साथ 59 रनों की तूफानी साझेदारी करके दिल्ली के स्कोर को 11 ओवर में 120 रन तक पहुंचा दिया।
अब दोस्तों यहां से दिल्ली की टीम काफी मजबूत स्थिति में पहुंच गई थी। दिल्ली के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज खासकर फिलिप सॉल्ट की तूफानी बल्लेबाजी की वजह से दिल्ली जीत के बेहद करीब पहुंच गई थी। दिल्ली की टीम को 48 गेंदों में सिर्फ 56 रन और बनाने थे, जबकि उसके पूरे 8 विकेट बचे हुए थे। फिलिप सॉल्ट जहां 36 गेंदों में ही 73 रन बनाकर खेल रहे थे, वही सॉल्ट का साथ राइली रूसो दे रहे थे। अब दोस्तों यहां से दिल्ली की जीत तो तय थी, लेकिन अगर आरसीबी को इस मैच को पलटना था तो कम से कम 3 विकेट लेना ही था, तभी बैंगलोर की टीम इस मैच में वापसी कर सकती थी। लेकिन दोस्तों बैंगलोर के गेंदबाज दिल्ली को आज रोक नहीं पाए। करण शर्मा ने जरूर खतरनाक हो चुके फिलिप साल्ट को 16वें ओवर में बोल्ड करके इस साझेदारी को तोड़ा, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी, क्योंकि यहां से दिल्ली की टीम को सिर्फ 10 रनों की जरूरत थी, जिसे बड़े आसानी से अक्षर पटेल ने छक्का मारकर 14 गेंद पहले ही पूरा कर लिया और इसी के साथ ही दिल्ली को 7 विकेट से बड़ी जीत दिला दी। दोस्तों इस मुकाबले पर बैंगलोर की टीम भी अपनी पकड़ बना सकती थी, जब दिल्ली को मैच जिताने वाले फिलिप साल्ट को 17 रनों के स्कोर पर ही आउट करने का मौका मिला था, लेकिन विकेट के पीछे खड़े कार्तिक ने ये बड़ा मौका गंवा दिया, जिसका खामियाजा पूरी टीम को भुगतना पड़ गया।